What are the basic steps to start a blog? Blog start करने का क्या क्या step रहता है? कैसे आप एक effective blog channel बनाओ और उसे success का पहचान दो? सब को जानेंगे इस वीडियो में तो आप subscribe कीजिए और आगे देखिए तो ये जो साल है 2021, 2021 ब्लोगिंग के लिए एक नया future लेके आएगा ब्लोगिंग से आपको popularity मिलेगा, fame मिलेगा, ब्लोगिंग से आपको पेशा या earning भी आप कर सकते हो through advertisement और affiliate marketing तो ये सब होगा कब जब आप एक blogger, अच्छा blogger बनो, जब आप अच्छा blogging करो तो पहला step जो मैं आपको बताऊंगा वो रहेगा क्या find your niche niche मतलब क्या है, आपका target, आप किस line पर जाना चाहते हो, क्या आप बनाना चाहते हो, किस में आपका interest है, वो पहले है, find करो ठीक है, मतलब मालो में technical educational video बनाता हूँ, तो मेरा niche वही है ठीक है, कोई travel के लिए video बनाता है, कोई bike riding का video बनाता है, तो उसके लिए niche वही है bike rider जाके खाने बनने का video नहीं बनाएगा, ठीक है, तो उसका audience bike वाला देखने वाला audience अलग, खाने वाला देखने वाला audience अलग, मेरा audience अलग सब audience का अलग-अलग interest रहता है, तो अभी पहले आप अपना interest या अपना niche या अपना category आप चूज कर, तो अभी मैं step 2 में आपको बताऊंगा, कि आप एक right platform चुनिए, देखिए, vlogging हो सकता है या vlogging हो सकता है, आप website पे बना सकते हो, जो कि पढ़ने वाला, या video देखने वाला ब्लॉगिंग भी बना सकते हो, तो platform बहुत सारा हो सकता है, आप एक drag and drop website builder ले सकते हो, या wordpress ले सकता हो, या custom folder भी website ले सकते हो, या इधार जाके video जैसे की YouTube होगे, Instagram होगे, Facebook पे भी आप video बना के छोड़ सकते हो, लेकिन अब आपको चूज करना है, कौन सा platform आप यूज कर करेंगे, अब फिर कौन सा platform पे हम लोग काम करेंगे, जिसमें हम ultimate success तक पहुन सकते हो, वो भी हम लोग select कर दिये, तो अगर आप एक website के तरह जाना चाते हो, जैसे की wordpress हो गया, custom coded हो गया, या drag and drop website builder हो गया, तो आपको चाहिए होगा, एक domain name और दूसरा चाहिए होगा hosting, ठ ऐसे यो hosting आपको different service provider से सस्ता मिल जाएगा, domain का क्या है, domain मतलब आपका address या आपका name, ठीक है, किस नाम से आपका website को बुलाया जाएगा, आप देख सकते हो उपर कि मेरा website का नाम है subhampanda.com, तो ये जो subhampanda.com है, ये domain name है, अब address तो मिल गया, लेकिन website तो हम लोग बना दिय उसको रखेंगे किदर, तो रखेंगे किदर, रखेंगे इधर कि एक online hat disk, जिसको हम बोल सकते हैं, hosting, एक hosting हमको लेना है, address को hosting के साथ लिंक करना है, और website को उधर बना देना है, बस यही काम है अमारा तीसरा step में, कि domain लेना है, hosting लेना है, domain और hosting को लिंक करना है, एक दूसर आपका website ready है, अगर यह WordPress में है, तो आप different plugin WordPress का मिलता है, जैसे कि SEO के लिए SEO optimizer plugin मिलता है, website speed up करने के लिए दूसरा plugin मिलता है, image optimization के लिए भी plugin मिलता है, हर चीज के लिए आपको plugin मिलता है, तो वो सा plugin आपको install करना है, ताकि आपका website, ताकि आपका blog पूरा optimize for SEO हो जाए, क्या वो है हमारा keyword research, हम तो select कर लिए एक particular niche, हम तो select कर लिए एक particular category जिस पर हम लोग वीडियो बनाएंगे, लेकिन वीडियो क्या बनाएंगे, कौन सा topic ज्यादा search होता है, क्या ज्यादा demand में रहता है, अगर हम लोग वही demand fulfill किये, अगर हम customer का, अगर हम viewer का demand fulfill करता है, तभी हम लोग आगे जा पाएंगे, तो demand जानने के लिए क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को keyword research करना पड़ेगा, keyword research क्या है, research about the keyword that user search on the search engine, ठीक है, लोग जो search करते हैं, अगर हमको पता चल गया, किसी भी method से, तो हम लोग वही search term पे हम लोग हमारा blog बनाएंगे, ताकि लोग ज हम आगे जाएंगे, हमारा website आगे growth होगा, तो कैसे user जो ढूंते हैं, कैसे हम लोग search करें, वही एक method है, क्या method है, keyword research, ठीक है, अभी हम करते है keyword research, keyword research हो गया, अभी हम लिखते हैं, unique copyright free content, ठीक है, अभी आपको unique content लिखना है, जो कि आपका specific needs, या category में हो, content को आप किधर से भ बनाना है, आपको unique, अगर आपको कैसे पता चलेगा, unique है के नहीं, वो आपको एक plagiarism tool मिलता है, Google पर सार्च करके, अपना content उदर डाल के, देखो, कितना percent unique है, कितना percent copy है, आप जान सकते हो, unique content करोगे, तभी ही, आपका content unique होके, तभी ही, आपका content आगे जा पाएगा, blogging अ कर दिये, अभी हम लोगों को जाना है, कितना visitor हमारे website पर आ रहे है, तो उसके लिए simple आप क्या करोगे, Google Analytics install कर दोगे, Google Analytics install करने के बाद, आपको क्या होगा, कितना visitor आए, कौन सा सोर से आए, कहां पर रहे, कितना time रहे, सब कुछ analytics आपको मिल जाएगा, वही analytics देखते behavior, visitor का behavior देखते हुए, आगे content बनाना है, different different आप content बना दिये, मान लीचे एक ही type का content ज्यादा चल रहे, दूसरा type content नहीं चल रहे, तो आपको पता चल गया कि आपका audience वही content लाइक करता है, तो अकली type से वही content बनाना है, simple यह होगा, help अगर आप Google Analytics install करते हो, तो अब यह आ आगे का video बहुत important है, वो भी आप देखना है, तो आप channel को subscribe करके, और दूसरा video भी देख सकते हो, hope this video is helpful for you, मिलते हैं अगली video में, thank you, have a good day, bye-bye.